नमस्कार, आप देख रहे हैं SPN9NEWS और मैं काशिफ अली। आज अयोध्या मामले को लेकर supreme court में सुनवाई हुई, क्या-क्या हुआ आज वो मैं आपको बताऊंगा। सबसे पहले supreme court में राम जन्मभूमि बाबरी मस्जिद विवाद को लेकर जो सुनवाई हुई, इस दौरान supreme court ने दोनों पक्षों से एक बहुत अहम बात कही है जो मैं आपको बताऊंगा, आप हमारे साथ आखिर तक बने रहिएगा। उन्होंने कहा है कि अगर संभव हो सके तो मामले को मध्यस्थता से ही सुलझाया जाए। यानी supreme court का साफ तौर पर कहना है कि अगर कोशिश की जाए कि हिंदू और मुसलमान दोनों कोई मध्यस्थता का रास्ता बीच का निकाल लें, कोई मीडिएटर का बीच में रास्ता निकाल लें जिससे कि मसला हल हो सके। साथ ही साथ supreme court ने एक बड़ी टिप्पणी करते हुए कहा है कि ज़मीन का मसला नहीं है बल्कि भावनाओं से जुड़ा मसला है, यानी ये फीलिंग्स का मामला है और ये एक जज्बातों से जुड़ा मामला है। मस्जिद पक्ष मध्यस्थता की बात मानने के लिए तैयार है, हालांकि हिंदू महासभा ने इसका विरोध किया है। मुस्लिम पक्ष ने इस बात को लेकर हामी भर दी है कि मध्यस्थता को लेकर वो तैयार हैं, अगर कोई बीच का आकर व्यक्ति को इस चीज़ को हल, मसले का हल निकालता है तो मुस्लिम पक्ष तैयार है, लेकिन हिंदू महासभा ने इसको लेकर इनकार कर दिया है। साथ ही साथ क्या-क्या हुआ पूरी वो हाइलाइट्स मैं आपको बताऊंगा। इसको लेकर सुनवाई हुई और CJI यानी चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया ने इस मामले में कहा कि हम जल्द सुनाएंगे फैसला। चीफ जस्टिस रंजन गोगोई ने सभी पक्षकारों से कहा है कि वो इस मामले में जल्द से जल्द फैसला सुनाना चाहते हैं, ले इसलिए supreme court ने सभी पक्षकारों से आज ही मध्यस्थों के नाम सु-, सुझाने के लिए कहा है। ये साफ तौर पर CJI जो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया है रंजन गोगोई, उनका कहना है कि हम चाहते हैं कि इस मसले का हल जल्द से जल्द निकाल लिया जाए, इसलिए आप कोशिश कीजिए कि आज ही हमें जो मीडिएटर हैं उनके नाम बता दीजिए। साथ ही साथ हिंदू सभा ने कहा है कि ये ज़मीन भगवान राम की है, इसलिए यहाँ सिर्फ मंदिर ही बने। कोर्ट में निर्मोही अखाड़ा और मस्जिद पक्ष में मध्यस्थता का मसला है। साथ ही साथ करीब डेढ़ घंटे की सुनवाई के बाद supreme court मध्यस्थता पर अपना फैसला सुरक्षित रख लिया है। हालांकि चीफ जस्टिस रंजन गोगोई ने यह भी कहा है कि वो जल्द ही इस म-, इस पर अपना फैसला दे देंगे। फिलहाल उन्होंने सभी पक्षों से मध्यस्थता के लिए कुछ मध्यस्थों के नाम मांगे हैं। मस्जिद पक्ष ने क्या कहा है वो भी मैं आपको बताता हूँ। रामलला के वकील सी एस वैद्यनाथन ने कहा है कि अयोध्या राम जन्मभूमि है, इसलिए ये राम जन्मस्थली को लेकर कोई विवाद नहीं होना चाहिए। इसमें सिर्फ यही हो सकता है कि मस्जिद कहीं और बने, हम इसके लिए क्राउड फंडिंग कर दें। उन्होंने कहा कि मध्यस्थता का कोई सवाल ही नहीं है।
ये बात रामलला के वकील सी एस वैद्यनाथन ने कही है। साथ ही साथ अब मस्जिद पक्ष का कहना है कि मस्जिद पक्ष की ओर से जो वकील हैं राजीव धवन, उन्होंने कहा है कि हम मध्यस्थता या, या किसी भी तरह के समझौते के लिए तैयार हैं। हालांकि उन्होंने ये भी कहा है, अपील की है कि कोर्ट ही तय करे मध्यस्थता किस तरह की होगी। ये बात जो मस्जिद पक्ष से जो वकील हैं राजीव धवन, उनका कहना है। अब फिलहाल मस्जिद पक्ष का स्कोर ये भी कहना है, राजीव धवन जो वकील हैं मस्जिद पक्ष के, उनका कहना है कि इस मसले में भावनाएं भी मिली हुई हैं, मध्यस्थता में इस बात तय होना भी ज़रूरी है कि कहां पर क्या बनेगा। सुनवाई के दौरान कई मुस्लिम पक्षों ने मध्यस्थता के लिए हामी भर दी है। अब सवाल ये भी लगातार उठता रहा है कि आखिर ये ज़मीन से जुड़ा मामला है या कोई और मामला है। जस्टिस बोबड़े ने सुनवाई के दौरान कहा है कि अगर मध्यस्थता पर कुछ तय होता है तो मामले को पूरी तरह से गोपनीय रखा जाएगा। जस्टिस डीवाई चंद्रचूड़ ने यह भी कहा है कि वो मामला किसी पार्टी का नहीं बल्कि दो समुदाय के बीच के विवाद का है, इसलिए मसले को सिर्फ ज़मीन से नहीं जोड़ा जा सकता। वहीं राम जन्मभूमि बाबरी मस्जिद को लेकर जो सुनवाई आज अहम हुई है, सुनवाई की शुरुआत से हिंदू महासभा ने supreme court के सामने अपना पक्ष रख दिया था। अब जिस तरीके से ये सुनवाई हुई उसके बाद कोशिश ये की जा रही है कि मध्यस्थता के जरिए इस मामले को सुलझा लिया जाए। फिलहाल supreme court CJI कह रहे हैं कि वो भी चाहते हैं कि जल्द से जल्द फैसला सुनाएं। आप कोशिश कीजिए कि इस मध्यस्थता में जो नाम है वो आप हमें बताइए, सजेस्ट कीजिए, ताकि इस मसले का जल्द से जल्द निकाला जा सके हल। फिलहाल अभी देखना ये होगा कि कौन कोई मध्यस्थता के लिए नाम सामने आता है या नहीं, आखिर क्या होगा इस पर यह आने वाला वक्त ही बताएगा। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त, नमस्कार।